करवा चौत की बहुत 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 बताई और जय माता है रानी आज है करवा चौत और तयारी तो वैसे बहुत दिनों से चल रही है लेकिन फाइनली आज में पूजा होगी कल तो हमनों थोड़ा वीजी थे मेहंदी पालर एन ओल मेहंदी वेंदी लग चुकी है दोनों हाथों में आप बताईए कैसी लगी है और आज हो रही है पूजा की त्यारी मोहरत है आइधिंक पांच बच के चौबीस मिलट से चाहरे शाड़े शाह बज़े तक का तो प नौ बज़े के आसपास आएगा चान तो तब हम लोग चान रगेरा के पूजा करेंगे बाकि में पूजा आज का पेपर में निकला है साड़े पांच बज़े से 6.41 ऐसा ही कुछ निकला है तो फिलहाल मॉनिंग में मेरा सारा सफाय रगेरा हो चुका है नहावाली है मैंने और अब में करने जारी मॉनिंग पूजा और उसके बाद फरे जो हमारे महां बनते हैं उसको मैंने तियारी कर दिये दाल वागेरा पीस ली है और मैं अभी दिन में ही बना के लख दूँगी वी शाम तक तो हिम्मत नहीं होती है फिर इतना सब करने का तो अभी सारा मसाला अगेरा दाल वाल सब पीस के रख दी है और फटाक्स में पूजा हुजा करती है और फरे बनाने के तियारी करती हूं एक दो घंटा उसमें भी लगता है उसके बाद थोड़ा सा करेंगे रेस्ट और फिर त्यारी हो जाएगी शाम की पूजा की चलिए आज सब मेलके मनाते हैं साथ में करवा चोथ अब मेरा फरे के लिए आटा गूंदी हूं मैं तुरह जादा आटा गूना पड़ता है इसमें मैंने हलका सा नमक डाल दिया है और सिंपल जैसे रोटी का आटा बनाते है ना वैसे ही आटा गूनना है कोई एक्स्ट्रा एक्टिविटी नहीं है सिं लिए शाबत दन्या, साबत मिर्चा, काली मिर्ची, बड़ी इलाइची इन सब चीजों कर दो पीछ लेती हूं और फिर पहले यह जो खड़े मसाले हैं सुखे मसाले इसको पीछ लेती नमक डालके और जब पीछ जाता है तो इसमें खुब सारा लेसन डालते हूं और एक ब पानी बॉइल कर देते हैं नमख डालके और इसको पानी में बताया रहता है लग लग 40-50 मिनट लगता है इसको पकने में अगर वीर विवी खाते हैं लेकिन इसको करती हूँ है और इसको दोतिन स्टाइल सो बनाते हुआ जैसे कि कुछ में जीर मेती नहीं तो सोग प्यास डाल कर देती हूँ और कुछ में प्यास टमाटर पक्ता करवा चौट पर बनाता है लेकिन हम साल में दो चार बार तो बनाएं गोगे तो आज की रसीपी है करवा चौट स्पेशल फरे को अबाई अचार आज को अबाई आधा ने कर दो आज को आज कर दो की आज कर दो इसके लिए पानी का बॉइल होना बहुत जरूरी है अगर पानी में इस वोईल नहीं तो इसके लिए जरूरी है पानी को बड़िया से बॉइल करो नमक दाल दो दो चमच जितना आपका पानी है उसके पोनी में ने मेरा इतना बड़ा है तो मैंने इसमे लगए दो चमच से थोड़ा से ज्यादा पानी दाल रखा है अब यह फरे एक बाच पानी वोईल हो जाए तो कैस को एक्दम स्विम कर देजाए एक्दम स्लो मोशन बोलते हैं अब इसको बिल्कुल स्लो मोशन में पकाना है जब तक यह पके एकदम ऊपर ना तैरने लग जाए अब यह बिल्कुल गीले हैं और यह जाके तले में बैठ ज चलिए एक घंटा नहीं भी तो यह 40-45 मिनट्स अराम से लेते हैं तो इनको अराम से पकने दीजिए पहले आटा पकेगा आटे के अंदर की दाल पकेगी तो इट विल टेक सम टाइम और जो जितना पकने में टाइम लेता है उसका टेस्ट उतना ही बढ़िया होता है यामी कर दो हुआ है याम अब सरधानी से डालिए कि पानी बिल्कुल बहुत गरह मैं कि इतने डाल देर बाके भी बनाते हूं कि नीची का काम हो गया है आप जड़ा चछत की सफाय के लेती हूं तो कि रात पर मुझे पूजा करने है तो जहां पर पूजा करनी है उस जगे को थोड़ा साथ यह इंदर के लड़ो बड़ो लगा के पानी से दुल की साफ कर लेती हूं कि रात को इधर ही सामने से चांद आता है तो यहीं पर पूजा करती हूं मैं तो त्यारी कर लेते हैं अब लग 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 ताड़ी सार पांच तो बजी के है पटा पच्छत की भी सफाय फाय करके वैडियो जाने के लिए चलते है अब कर चुके हैं शाम के पांच त्यारी चल रही है मेरी थोड़ी कर्वा की पूजा में लिए यह चांद भी गए इसको पीसना पड़ेगा इससे कर्वा डेकुरेट होता है और उपर छट पे थोड़ा स्वास्ति वगरा बनाते हैं उसके लिए तो इसको सिल्वटे में प पहले कर्वा की तीयारी करते हुए फिर कुछ त्यार हो जाओंगी थिक और रखाता हुए उसको पीसा है और इसमें थोड़ी सी हल्दी मिलाके इसको डेकुरेट कर्वा को हल्का सा बाहर तो आज करव में विघि बहुत पूछ थे लेकिन ये मेरे माई के से आया था पहली गरवा में तो मेरे पास है करवा ये इससे पूछ थी हूँ जिनके पास पास तरुझ नहीं होता है मिट्टी के करवे का यूस करते हूं आज देखो चंदा मामा कितने बज़े आते हैं आज इस बार मुमी मेरी मुक्तेशवर में है और मैं यहा हूँ लास्ट यह मुक्तेशवर गई थी मैं दो करवा से पूचा करूंगी कि ते सिंगल करवे से पूचा नहीं करते हैं तो मैं यह हलदवानी से मम्मी के लिए दो ले गई थी पर मम्मी के पास गौर जी है तो इससे मैं करूंगी यह देखे किता सुन्दर सा डेकॉरेट कर रखा तो इसको डेकॉरेशन की जरुवत नहीं है इसको ऐसा ही मैं यूज करूंगी यह हो गया इसका यह पतन हो गया दिये हो गया तो अभी इनको समान से फिल करते हैं करते हैं करवा चलो जो जाओ फुल छुड़ सब्सक्राइनली मेरा ये तियार हो चुक है करवा एक ये चुटा करवा है ये मेरा शादी करवा है इसके अंदर मैंने लगया चुगरा लावा अटे के चुटे चुटे पांच गोले और मिठाई रख दिये और ये उपर नए चावल इसमें भर रखे हैं और तियार एड़ी कर दिया है फिलाला मैं खुद त्यार होने जारी हूं फिर इन सब चीज को स हुआ है फिलाल त्यार हो गए हैं और मंदिर में पूजा कर रहे हैं यहीं पर दिया विया जला के कथा तो तिये करवा चौत के कथा वह और आड़ती है यहीं पर कर लेती हूं उसके बाद ऊपर जाएंगे च्छत पर वहां पर चोटी फूजा होगी और चांद को अर्ग देना होगा च्छत पर जाके पिजाल कथा यहीं पर पर ले दे हूं और आर्थिया भी यहीं पर कर लेते हैं च्छत पर आगे हैं पूजा शूरू कर दिये चांद निकलने ही वाला है इंतिजार कर रहे हैं चांद का हम लोग और पूजा तब तक शूरू कर रहे हैं देखते हैं चांद का बात है चांद निकली गया साड़े आठ बजी के बाद ही यहां पर निकला कोहरा और पॉलुशन इतना है कि साफ दिखी नहीं रहे है चांद अब अर्ग वगएरा देखे पूजा करते हैं चांद की और चलते हैं नीचे तिलाल आज की ब्लॉग में इतना ही अगर आपको मेरे ब्लॉग फसंद आ रहे हैं आप लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा तक तक आप जहां पर भी हैं खुश रहे हैं स्वस्त रहे हैं और आबाद रहे हैं जै माता लिए झाल कर सकते हैं